दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, वहाँ से जाके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। यूज़ कैसे करना है मैं आपको डिटेल में बताऊँगा, उसके लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना है और ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। एंड तक देखिएगा और जानिएगा क्या है ऐसा खास आज की वीडियो में। ओके दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं कैसी ये एप्लीकेशन है, क्या इसका काम है। तो जैसा कि मैंने बताया, इंस्टॉल करने के लिए लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से जाकर इंस्टॉल कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और comment ज़रूर करना है। दोस्तों आपने देखा होगा आपके मोबाइल में बहुत सारी नोटिफिकेशन आती हैं और उन नोटिफिकेशन को आप एक साथ हटा देते हैं और फिर बाद में आपको लगता है कि आपकी कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपके मोबाइल से जा चुकी है, तो उसको किस तरीके से आप वापस लेके आएंगे। तो ये एप्लीकेशन इसी के लिए, आपको सिर्फ अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को रखना है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको दो तरीके की एप्लीकेशन दिख जाएंगी, unread and the saved. Okay दोस्तों, अनरीड देखेंगे और आप इनको स्क्रॉल स्क्रॉल करते जाएंगे तो जो भी नोटिफिकेशन आपको आती जाएंगी वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी। गैलरी से रिलेटेड हैं, ओके दोस्तों, gallery running and all. Okay दोस्तों, फेसबुक से रिलेटेड जो भी आपकी हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इनको स्क्रॉल कर करके जो भी नोटिफिकेशन है, नौकरी डॉट कॉम से रिलेटेड है या फिर जिससे भी रिलेटेड है वो आप देख सकते हैं। लिंक्डइन से रिलेटेड है या फिर जो भी है तुम्हारी वो आप इनको यहाँ से देख सकते हैं। इंस्टाग्राम है या फिर जो भी तुम्हारी चीज़ है उनको आप कर सकते हैं। ओके, सेव्ड नोटिफिकेशन, यहाँ पे आप सेव्ड नोटिफिकेशन देख पाएंगे, जो कि मैसेज से रिलेटेड, गैलरी से रिलेटेड सारी नोटिफिकेशन आप देख पाएंगे। ओके, इन नोटिफिकेशन को आप यहाँ पे देख पाएंगे। अगर आप ऊपर से भी हटा देंगे तो सारी नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको भली भांति देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ से किसी को हटाना चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं कि मैसेज से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको नहीं चाहिए, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे इस पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, not saved message from this app. Okay दोस्तों, तो यहाँ पे क्या होगा, आप मैसेज से रिलेटेड नोटिफिकेशन यहाँ से हट जाएंगी। लेकिन अगर यहाँ पे एक और ऑप्शन है, अगर आप इसको टी एक्स टी फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं इस नोटिफिकेशन को, तो यहाँ पे कर सकते हैं export message to T X T file, इस पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे ये एप्लीकेशन काम करती है। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको सारी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाती है। और भी ऑप्शन है यहाँ पे मैसेज से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएंगी। ओके, तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। यूज़ कीजिएगा, डेफिनेटली अच्छी लगेगी ये एप्लीकेशन, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है, यहाँ पे अगर आप ब्लॉक करते हैं किसी को तो ब्लॉक नोटिफिकेशन आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। यानी कि आप चाहते हैं किसी से रिलेटेड, अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं किसी ऐप से रिलेटेड, जैसे कि एक्सेस मोबाइल से रिलेटेड अगर आप करना चाहते हो तो एक्सेस मोबाइल पर क्लिक कीजिएगा, ऑन कर दीजिएगा और आपको एक्सेस मोबाइल से रिलेटेड नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेंगी और वो पूरी तरीके से हाइड हो जाएंगी। ओके, तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन काम करती है। तो अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके देखिएगा। अगर आपके मोबाइल में साइड में पड़ी रहेगी एप्लीकेशन तो भी आपका बहुत कुछ काम करके जाएगी। ओके दोस्तों, तो अच्छी लगी हो ये एप्लीकेशन तो वीडियो को एक थम्स अप दे दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक आपने तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत टाइम लगता है वीडियो बनाने में। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना है। बहुत जल्द हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोज़ में नई नई ऐप्स के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।